ऑफिस की छुट्टी है और ऐसे में हमें देखना है अपनी फेवरेट मूवी या फैमिली के साथ स्पेंड करना है बहुत ही अच्छा टाइम। तो ऐसे में सबसे बेस्ट स्नैक होता है popcorn. तो आज मैं आपके साथ में बिना किसी खर्च, बिना किसी कैमिकल, घर पे ही ताज़े भुट्टे से एकदम नेचुरल तरीके से होममेड popcorn कैसे बनाएँ और उसे बना के एक साल तक स्टोर कैसे करें, तो इसके लिए बेस्ट वीडियो होने वाली है। तो इसको बनाना कैसे है, स्टोर कैसे करना है, चलिए वीडियो देख लेते हैं। घर पे ताज़े भुट्टे से popcorn बनाने के लिए यहाँ मैंने लिए हैं दो ताज़े भुट्टे। यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि आप बाज़ार से ताज़े भुट्टे तो ले आइए, लेकिन उसका छिलका मत हटाइएगा। ऐसे ही इसको साइड में रख दीजिए, किचन में धूप में नहीं रखना है, बस ऐसे रख दीजिए ताकि दाने हल्के से कड़क हो जाएं, मतलब ऊपर से कड़क रहे, अंदर से सॉफ्ट रहे। तो मैंने यहाँ पे क्या किया था, दो दिन तक इनको ऐसे छाँव में छोड़ दिया था, धूप में नहीं रखा था। तो अभी देखिए मैंने छिलका हटा दिया है, दाने अच्छे कड़क हो गए हैं लेकिन अंदर से सॉफ्ट हैं। तो हमें बिल्कुल ऐसे भुट्टे चाहिए popcorn बनाने के लिए। अब बस सिंपल है, जैसे दाने निकालते हैं ना हम भुट्टा खाने के लिए, बिल्कुल वैसे प्रोसेस करना है। और साथ ही साथ आपको ध्यान देना है कि आपको चाकू से दानों को नहीं निकालना है, नहीं तो चाकू से क्या होगा, हम निकालेंगे दाने निकल जाएंगे लेकिन वो कट जाएंगे बीच से। तो बस हाथों से निकालिए, आराम से निकल जाएगा। ये देखिए, और जितने भुट्टे आपको लगे ख़राब हैं, पहले से ड्राई हो गए हैं, छोटे छोटे से हैं, उनको मत निकालिएगा, छोड़ दीजिएगा। हमें केवल बड़े दानों के, अच्छी क्वालिटी के भुट्टे के दाने लेने हैं, तो इसलिए मैंने यहाँ पे इनको हटा दिया है। मेरा गला बहुत ख़राब है, मेरी आवाज़ भी नहीं निकल रही ठीक से, लेकिन मैं ट्राई कर रही हूँ कि वीडियो आपके पास जल्दी से जल्दी पहुँच जाए ताकि मार्केट से आप भुट्टा लेके आएँ और popcorn बनाएँ। फेस्टिवल टाइम है, फैमिली के साथ एंजॉय करें। ठंड का टाइम आने वाला है, धूप नहीं रहेगी, पहले से बना के रख लीजिएगा। मस्ट ट्राई रेसिपी है ये, बहुत अच्छे से बन जाता है, ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और ये देखिए मैंने यहाँ पे सारे दानों को निकाल लिया है, डंठल को हटा देंगे। अब टाइम आता है इनको धूप में रख के सुखाने का, ताकि अंदर तक ये ड्राई हो जाए, सूख जाए और हम बना सकें इनसे popcorn. लेकिन उससे पहले हम क्या करेंगे, हम लेंगे एक चम्मच तेल, रिफाइंड ऑयल लेना है और हाथों से मसलते हुए हम पूरे दानों पे अच्छे से कोटिंग कर देंगे। हल्की कोटिंग करनी है, इस बात का ध्यान रखना है आपको। इससे होगा क्या, जब हम धूप में रखेंगे, सुखाएंगे तो डायरेक्ट जो सनलाइट पड़ेगी इनके ऊपर, इससे ये ड्राई नहीं होंगे, इनकी जो स्किन है वो सूखेगी नहीं। नॉर्मली क्या होता है, धूप में रख के सुखाएंगे तो ये चिपटे हो जाएंगे, इनकी ऊपर की जो स्किन है वो ड्राई हो जाएगी, सूख जाएगी। तो ये एकदम से कड़क रहे, स्किन ड्राई ना हो, चिपटे ना हो, गोल गोल से बने रहे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लगाया हल्का सा तेल। ये बहुत अच्छी ट्रिक है, ज़रूर अपनाइएगा। और यहाँ पे अब टाइम आता है इनको धूप में रख के सुखाने का, ताकि अच्छा सा popcorn बना के तैयार कर सकें हम।
आज मेरे यहाँ पता नहीं क्यों धूप आ रही है, जा रही है, आ रही, जा रही, ऐसे ही हो रहा है। अभी धूप आ रही थी, चली गई है। तो यहाँ पे यही डिपेंड करता है धूप कितनी तेज़ है। हल्की धूप में चार से पाँच दिन लग जाएगा और तेज़ धूप रहेगी दो दिन में सूख जाएगा। बस पानी का ध्यान रखना है कि पानी ना पड़े इनके ऊपर और छोड़ देंगे इनको अच्छे से ड्राई होने के लिए। और यहाँ पे चार दिन हो चुके हैं दानों को धूप में रख के सुखाते हुए। दाने अच्छे से ड्राई हो गए हैं, सूख गए ये देखिए। मुझे चार दिन लग गया, आपको हो सकता है दो दिन लग जाए। दाने सूख चुके हैं, अब इनको चेक करना चाहे चेक कर लीजिए। दांतों के बीच में रखिए, चबाइए। अंदर से कड़क है तो एकदम परफेक्ट है, हल्के से नरम है तो अब इनको छोड़ दीजिए धूप में रखने के लिए। तो यहाँ पे दाने अच्छे से कड़क हो गए हैं, ड्राई हो गए हैं। अब इनको आप स्टोर कर लीजिए पूरे एक साल के लिए, ख़राब नहीं होने वाले हैं। अब चलिए बनाते हैं गर्मा गर्म फूले फूले पॉपकॉर्न, जो कि बहुत यमी होते हैं खाने में। गैस पे रखें कढ़ाई, इसमें डाल देंगे हम कुकिंग ऑयल। आप चाहें बटर बना लीजिएगा, जैसे भी आपको ठीक लगे। साथ में जाएगा पॉपकॉर्न, साथ में जाएगा नमक। अब हाई टू मीडियम फ्लेम पे इनको हम अच्छे से भूनना है जब तक दाने छिटकना स्टार्ट ना कर दें। सेम रेसिपी जैसे मार्केट के पैकेट वाले लेके आते हैं ना पॉपकॉर्न फ्लेवर वाले, वैसे वाले मैंने यहाँ पे प्लेन फ्लेवर का बनाया है। आप जैसे मन चाहे फ्लेवर के डाल सकते हैं और बना सकते हैं। और जैसे ही दाना खुलना स्टार्ट हो जाएगा, पॉपकॉर्न बनना शुरू हो जाएगा, हम इनको फटाफट कवर कर देंगे। और ये जो साउंड होती है सभी को बहुत ही पसंद आती है। तो ये लीजिए तैयार है हमारे गर्मा गर्म फूले फूले पॉपकॉर्न। देख के कोई नहीं कह सकता कि इसको हमने घर में बनाया है। मस्ट ट्राई रेसिपी है, ये नहीं ट्राई किया तो कुछ नहीं ट्राई किया। आप बाज़ार के महंगे महंगे पॉपकॉर्न के पैकेट को कहिए बाय बाय, घर में बनाइए, साल भर स्टोर करिए, सबको खिलाइए, खुद भी खाइए। मस्ट ट्राई रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करिएगा। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की ये होममेड पॉपकॉर्न की रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। ज़रूर ट्राई करिएगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। ऐसी अमेजिंग रेसिपी देखने के लिए आप मुझे फेसबुक इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। प्लीज़ फॉलो करिएगा। क्यों नहीं फॉलो करते? फॉलो करिए भाई।
चैनल पे नए हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप मुझे फेसबुक इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं तो प्लीज़ फॉलो करिएगा। अभी के लिए धन्यवाद। Thanks to watch Priyanka kitchen zone.